हेलो एवरीवन, हम कर रहे हैं क्लास फाइव की एसएसटी का chapter number sixteen theyliveforever, और आज हम पढ़ेंगे कार्ल मार्क्स के बारे में। और कार्ल मार्क्स की जो बर्थ डेट है वो है मई फाइव एटीन एटीन और उनकी डेथ डेट है March fourteen eighteen eighty three. Karl Marx was a German philosopher, journalist, economist and revolutionary. अब कार्ल मार्क्स कौन थे? एक जर्मन फिलोसोफर्स थे, फिलोसोफर थे, एक जर्नलिस्ट भी थे, एक इकोनॉमिस्ट भी थे और एक रिवॉल्यूशनरी भी थे। रिवॉल्यूशनरी का मतलब मैंने आपको पहले भी बताया था, जो चेंजेस लाना चाहता हो, ठीक है, जो समाज में चेंजेस लाना चाहता हो, तो वो कौन थे? कार्ल मार्क्स थे। He studied law and history at the universities of Berlin and Bonn. अब इन्होंने क्या पढ़ा था? लॉ पढ़ी थी और हिस्ट्री पढ़ी थी यूनिवर्सिटी ऑफ बर्लिन और बॉन में। Karl Marx was against poverty and exploitation of any kind. जो कार्ल मार्क्स थे वो हमेशा किसके अगेंस्ट थे, किसके खिलाफ थे? पॉवर्टी के, जो गरीबी है उसके खिलाफ थे। और एक्सप्लॉइटेशन, एक्सप्लॉइटेशन का मतलब क्या होता है? जैसे कि हमने गांधी जी वाला चैप्टर पढ़ा था, उसमें बताया था कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी वो किस तरीके से फार्मर्स पर अत्याचार कर रही थी और उनको फोर्सली कह रही थी कि भाई जो हम कह रहे हैं आपको वही क्रॉप लगानी है और आपको वो क्रॉप हमें ही बेचनी है और फिर हम जितने दाम आपको उसके क्रॉप के देना चाहेंगे आपको उतने ही लेने हैं। मतलब हर तरह, हर तरह से, हर तरीके से जो फार्मर था वो एक्सप्लॉइट हो रहा था उस टाइम पर और वो मजबूरी में वो सब काम कर रहा था जो ब्रिटिश गवर्नमेंट उनसे कह रही थी। तो इसका मतलब क्या है? एक्सप्लॉयटेशन, जब अत्याचार हद से ज़्यादा हो जाता है किसी भी चीज़ को लेकर। He believed in social equality between men and women. अब कार्ल मार्क्स क्या बिलीव करते थे कि भाई मैन और वुमेन जो है वो इक्वल हैं, ठीक है, उनमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। जैसे कि आज के टाइम में भी हम मैन एंड वुमेन क्या है, बराबर हैं। कैसे बराबर हैं? आज के टाइम में आप देखिए कि बहुत सारी ऐसी इंडस्ट्रीज़ हैं जहाँ पर पहले सिर्फ और सिर्फ मैन काम करते थे, लेकिन आज के टाइम में विमेन भी वहाँ पर बराबर की हिस्सेदार हैं, ठीक है। पहले विमेन घर से बाहर नहीं निकलती थी, लेकिन आज के टाइम में वो घर से बाहर निकलती भी हैं और अपने हस्बैंड का साथ भी देती हैं घर को चलाने के लिए। And also between the rich and the poor. अब बहुत ज़्यादा रिच जो हैं, बहुत अमीर जो हैं और जो बहुत गरीब हैं, उनके बीच में क्या करते थे ये लोग, इक्वालिटी लाना चाहते थे कार्ल मार्क्स, और ये उनका एक मानना था। After the industrial revolution a large number of factories were set up in all parts of Europe. अब भाई वहाँ पर इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ। इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन का मतलब है जब बहुत ज़्यादा तादाद में कोई भी इंडस्ट्रीज़ लगाई जाती हैं, एक रिवॉल्यूशन आ जाता है। मतलब एक चेंजेस के लिए क्या कर रहे हो आप, कुछ चेंज लाना चाहते हो, तो उस चेंज में क्या है, आपको एक, आप कोई इंडस्ट्रीज़ लगा रहे हो, ठीक है। तो जब आप बहुत लार्ज नंबर पे कोई भी फैक्ट्री लगाओगे तो उससे क्या होगा, बहुत सारा चेंजेस आएंगे, ठीक है, क्योंकि वहाँ की जो ट्रेडिंग पावर है वो इंक्रीज़ हो जाएगी। तो यूरोप के जब बहुत सारे पार्ट्स में क्या हो रहा था, फैक्ट्रीज लगाई जा रही थी। The people working in the factories were were called workers. अब जो पीपल उस फैक्ट्री में काम कर रहे थे उनको क्या कहा गया, वर्कर्स कहा गया।
The owners earned huge profits through the factories and increased their capital money. अब जो ऑनर थे उन फैक्ट्रीज़ के, उन्होंने बहुत ज़्यादा पैसा कमाया, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमाया उन फैक्ट्रीज से, जिसकी वजह से जो उनकी कैपिटल की मनी थी वो इंक्रीज़ हो गई। कैपिटल मनी इंक्रीज़ होने का मतलब है भाई इंडिया किस चीज़ के लिए फ़ेमस है, तो इंडिया से जब ट्रेडिंग होती है तो वो कहा जाता है भाई पहले इंडिया को सोने की चिड़िया कहा जाता था। क्यों कहा जाता था? क्योंकि पहले जो हमारी करेंसी थी, इंडिया की जो करेंसी थी वो बहुत ज़्यादा थी और सब देशों से। लेकिन जब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने हमारे ऊपर रूल किया तो क्या हुआ, वो हमारे, हमें जितना ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकते तो उन्होंने उतना ज़्यादा हम लोगों को नुकसान पहुंचाया, जिसकी वजह से क्या हुआ, जो रुपये का रेट था, रुपी का जो रेट था वो गिरता चला गया। आज के टाइम में आप देखिए, अगर मैं डॉलर से कंपेयर करूँ रुपी को तो one dollar equals to seventy two point nine six पैसा, ठीक है। और रुपी कितना है, एक रुपी के बराबर होता है एक डॉलर। एक डॉलर का कितना है amount, seventy two point nine six पैसा, और हमारा एक रुपी के बराबर है वो एक डॉलर। अब आप देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा डिफरेंस आ चुका है जो करेंसी है उसमें। तो इसीलिए जो इंडिया है वो पीछे होता चला गया करेंसी में, क्योंकि जो उसकी जितनी भी अच्छाई थी, जो उसमें जितनी भी अच्छी चीज़ें थी वो सब निकलती चली गई। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इंडिया को जितना वो नुकसान पहुंचा सकते थे उतना ज़्यादा नुकसान पहुंचाया उस टाइम पर, ठीक है। That is why they were called capitalist. अब जो ऑनर्स थे, जो इतना ज़्यादा प्रॉफिट कमा रहे थे, भाई अपनी कैपिटल को इंक्रीज़ कर रहे थे, वो कैपिटल मनी जो थी उसको इंक्रीज़ कर रहे थे, जिसकी वजह से उनको क्या कहा गया, कैपिटलिस्ट कहा गया। They became extremely rich but gave a meagre amount to their workers. अब क्या हुआ कि वो इतने ज़्यादा रिच हो गए थे, लेकिन वो अपने वर्कर्स तो बहुत ज़्यादा कम अमाउंट देते थे, जिसकी वजह से जो वहाँ के वर्कर्स होते थे वो बहुत ही बुरी कंडीशन में रहते थे। मिजरेबल का मतलब होता है बहुत ही ख़राब कंडीशन में रहना। Karl Marx was against this kind of exploitation. अब कार्ल मार्क्स जो थे वो इस तरह के एक्सप्लॉयटेशन के अगेंस्ट थे। वो कह रहे थे भाई जब आप इतना पैसा कमा रहे हो तो अपने वर्कर्स को देने में आपका जा क्या रहा है, क्योंकि आपके वर्कर्स ही तो आपके लिए काम कर रहे हैं। He wanted the workers to get their due. अब वो चाहते थे कि भाई जो उनका अमाउंट उनका बच रहा है उनको प्रॉपरली टाइम पर अमाउंट दिया जाए, और जो उनकी मेहनत है उसका मेहनताना उन्हें जैसे ही काम कंप्लीट हो उनको दे दिया जाए, जो कि उनका उनके साथ हो नहीं रहा था, वर्कर्स को दिया नहीं जा रहा था। He encourage the workers to fight for their right. अब उन्होंने कार्ल मार्क्स ने क्या किया कि भाई अपने, अपने लिए, ठीक है, अपने राइट्स के लिए लड़ो। राइट्स उनके क्या थे कि भाई आप, हम काम कर रहे हैं आपका, तो आप हमें मंथली पे करो, जैसे आप पे करते हो मंथली या डेली वेजेस पे जैसे भी आप पे करते हो, आप हमें पूरा पे करो, ठीक है। अब कार्ल मार्क्स ने ये कहा कि भाई अपने राइट्स के लिए लड़ो, वर्कर्स से कहा कि भाई अपने राइट्स के लिए लड़ो और अपनी वॉइस उठाओ, किसके लिए, एक्सप्लॉयटेशन के खिलाफ। अब किस तरह का एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था भाई, उनको पैसा नहीं दिया जा रहा था वर्कर्स को। Though the capitalist did not like it, Karl Marx followed his principles.
अब जो कैपिटलिस्ट थे भाई, जो ऑनर्स थे उन कंपनीज़ के, उन फैक्ट्रीज़ के, उनको तो बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा कि उनके वर्कर्स उन्हीं के खिलाफ एक मोर्चा उठा दें, है ना, उनके खिलाफ ही कोई प्रोटेस्ट स्टार्ट कर दें। तो उन कैपिटलिस्ट को क्या हुआ, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा कार्ल मार्क्स की इन बातों को। लेकिन कार्ल मार्क्स ने क्या किया, अपने इन प्रिंसिपल्स को बिल्कुल रेगुलरली फॉलो किया। He believed that factories should not be owned by any one person. अब उनका ये मानना था कि किसी एक इंसान को एक बॉस नहीं बनाना चाहिए एक फैक्ट्री का। उनके मुताबिक जो वर्कर्स हैं वो इस फैक्ट्री को चला रहे हैं, वो इतनी मेहनत कर रहे हैं, लेकिन उनकी मेहनत का भी उनको नहीं दिया जा रहा है। जब कार्ल मार्क्स ने इतना ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन देखा फैक्ट्रीज़ में होते हुए, तो उन्होंने क्या सोचा कि भाई जब इतनी सा-, इतनी फैक्ट्रीज़ खुल गई हैं तो हर एक फैक्ट्री का एक पर्सन को ही ऑनर क्यों बनाया गया है, उसके ऑनर्स को भी मतलब एक मीटिंग बिठाई जाती और उसके लिए ऑनर्स जो थे वो बहुत ही ट्रुथफुल होने चाहिए थे, जो कि अपने वर्कर्स के साथ भी, अ, सही रहें और उनको जो पे है वो भी टाइम से दें। He highlighted these ideas in his book Communist Manifesto, which he wrote with his friend Friedrich Engels. अब क्या हुआ, इन्होंने इन सारे आइडियाज़ को जो उनके दिमाग में चल रहे थे फैक्ट्रीज़ को लेकर, वर्कर्स को लेकर, कैपिटलिस्ट को लेकर, उन्होंने एक बुक में लिखे। उस बुक का नाम क्या था, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, जो कि उन्होंने अपने फ्रेंड के साथ लिखी थी, फ्रेडरिक एंगल्स के साथ। He wanted workers of the world to unite and demand their rights. अब वो चाहते थे, कौन चाहते थे, कार्ल मार्क्स चाहते थे कि दुनिया के जितने भी वर्कर्स हैं वो सब एक जगह यूनाइट हो जाएं, इकट्ठे हो जाएं और अपनी डिमांड उन लोगों के सामने रखें। किन के सामने, अपने बॉसेस के सामने, कि भाई उनकी जो डिमांड्स क्या हो सकती हैं। उनकी ये डिमांड थी कि भाई एक तो उनकी जो इनकम है वो इंक्रीज़ की जाए और जो इनकम आप दे रहे हो उसको टाइम से पे करो, ठीक है, उसको रोको मत। He wrote another book Das Kapital. अब इन्होंने एक अल-, फिर से एक बुक लिखी जिसका नाम था Das Kapital, in which he boldly conveyed similar idea, जिसमें उन्होंने बहुत ही तरीके से इन्हीं आइडियाज़ को बहुत अच्छे से फिर से उभार कर लिखा। Marx ideas and principles about society, economics and politics are known as Marxism. अब मार्क्स की जो ये जितने भी आइडियाज़ थे, इन प्रिंसिपल्स को, आइडियाज़ को सोसाइटी ने क्या किया, मार्क्सिज्म का एक उनको नाम दिया। Many years later, Lenin formed a government that followed the ideas of Marxism in the Soviet Union. अब कुछ सालों बाद, काफ़ी सालों बाद क्या हुआ, एक लेनिन ने फॉर्म की एक गवर्नमेंट जिसमें उन्होंने मार्क्सिज्म की जितनी भी, अ, प्रिंसिपल्स थे और आइडियाज़ थे उनको फॉलो किया सोवियत यूनियन में। ठीक है। Next one is Abraham Lincoln. इनकी जो बर्थ डेट है वह है February 12 1809 and death date is April 15 1865।
अब्राहम लिंकन 12 फरवरी को पैदा हुए 1809 में इन केंटकी यूएसए में। He belong to a poor peasant family. अब ये बहुत ही पुअर पीजेंट फैमिली से बिलोंग करते थे। He had to work very hard with his father on their farm. अब इनको क्या करना पड़ता था, बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती थी अपने फादर के साथ फार्म पर। He could not attend school for more than a year in his entire life time. और इन्होंने मतलब जो अपनी पूरी लाइफ टाइम में इन्होंने स्कूल क्या है बहुत ही कम अटेंड किया है। Despite the difficulties in childhood Lincoln continue to study. लेकिन इतनी डिफ़िकल्टीज होने के बाद भी लिंकन ने क्या किया, स्टडी को कंटिन्यू रखा। When he grew up he did odd jobs to earn money for his education. अब क्योंकि वो एजुकेट होना चाहते थे, उन्होंने एजुकेशन के लिए बहुत ही अजीब अजीब तरीके की जो जॉब्स वो करना नहीं चाहते थे उस तरीके की भी जॉब्स उन्होंने की, क्योंकि उन्हें एजुकेशन चाहिए थी, उन्हें पैसा चाहिए था। Through hard work and self study he became a successful lawyer in Illinois. अब एक हार्ड वर्क की वजह से, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग थे और सेल्फ स्टडी करते थे, तो जिस वजह से वो क्या हुआ, बहुत ही सक्सेसफुल लॉयर बन गए इलिनॉइस में। He fought the election and entered politics at the age of 25. इन्होंने क्या किया, इलेक्शन लड़ा और पॉलिटिक्स में एंटर हो गए 25 की एज में। At that time the country was going through a bad phase. उस टाइम पे जो कंट्री थी बहुत ही बुरे फेज से गुजर रही थी। Slavery was practised in all parts of America. America में ज़्यादातर क्या थे, स्लेव थे। स्लेव कौन होते हैं, जो आपके अंडर काम करते हैं। जैसे ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर जितने भी इंडियंस थे वो स्लेव थे, मतलब ब्रिटिश गवर्नमेंट जो चाहती थी वो वही करते थे। The white man living in the southern states bought the black people as slaves to work on their huge farms. अब जो वाइट मैन थे, वाइट मैन कौन थे, जो वहाँ पे ऑलरेडी वहीं के रहने वाले थे, अमेरिका के रहने वाले थे, वो जो ब्लैक पीपल होते थे उनको स्लेव की तरह बिहेव करते थे कि भाई आप स्लेव हो, उस तरीके से उनके साथ बिहेव किया जाता था। उनको कहा नहीं जाता था, लेकिन उनके साथ बिहेवियर इस तरीके का रहता था कि उनके काम बहुत ज़्यादा दिया जाता था, उनके ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन रहता था, और जितने इतने बड़े बड़े फार्म्स होते थे उनका सारा काम कौन कर, करते थे, ब्लैक पीपल करते थे। The people of southern states were in favor of slavery, whereas those in the northern states opposed it. अब सदर्न स्टेट्स के जितने भी स्टे वो थे पीपल थे, वो स्लेवरी को फेवर करते थे कि भाई स्लेव्स होने चाहिए, भाई जितने भी ब्लैक पीपल उनको हम स्लेव्स की तरह बिहेव करेंगे। लेकिन जो नॉर्दर्न स्टेट्स के थे वो इसको अपोज करते थे कि भाई ये बात गलत है। They wanted slavery to be abolished. अब नॉर्दर्न स्टेट्स के जितने भी लोग थे वो ये चाहते थे कि भाई इस, इस जो स्लेवरी है इसको एबॉलिश किया जाए, इसको इसके खिलाफ आवाज़ उठाई जाए, इसको कम्प्लीटली ख़त्म किया जाए। During this difficult time in 1860 Abraham Lincoln was elected the president of the United States of America. अब इस डिफिकल्ट टाइम में 1860 में अब्राहम लिंकन को मौका मिला कि वो प्रेसिडेंट बन गए कहाँ के, अमेरिका के। Due to the differences over slavery a civil war broke out between the northern and southern states. अब क्या हुआ भाई, स्लेवरी के ऊपर ही नॉर्दर्न और सदर्न स्टेट्स में क्या हो गई, लड़ाई छिड़ गई। The 4 year long war is called the American Civil War. अब इनमें 4 साल तक ये जो लड़ाई थी ये चलती रही, जिसको अमेरिकन सिविल वॉर कहा गया।
Lincoln did not want his countrymen to fight over this issue. अब लिंकन नहीं चाहते थे कि इस इशू को लेकर कि उनके जो कंट्रीमैन हैं, उनके जो लोग हैं, वो किसी भी तरह फाइट करें। He wanted them to stay united. अब वो चाहते थे कि किसी भी तरह ये लोग एक साथ मिलकर रहें। He dealt with the war with an iron hand. वो इसको किसी भी तरीके से ख़त्म करना चाहते थे। He won the war and two years later abolish slavery by passing a law against the practice. अब कुछ टाइम बाद क्या हुआ कि वो उस वॉर को जीत गए और दो साल बाद उन्होंने एक लॉ बनाया जो कि इसके अगेंस्ट था कि भाई आपको स्लेवरी नहीं करवानी है, आप किसी को भी स्लेव नहीं समझेंगे। He worked hard to keep the northern and southern states united. अब उन्होंने इस लिए, इसके लिए भी कि नदर्न और सदर्न स्टेट्स जो हैं वो यूनाइट होकर रहें, एक साथ मिलकर रहें, उनमें किसी भी तरह का भेदभाव ना हो, चाहे वो स्लेवरी को लेकर हो चाहे किसी भी और टॉपिक को लेकर हो। तो उन्होंने इस चीज़ के लिए भी बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क किया और उनको यूनाइट करे रखा। But some people resented abolition of slavery. लेकिन कुछ पीपल ऐसे थे जिनको बहुत बुरा लग रहा था कि भाई ये स्लेवरी वाला जो पार्ट था ये होना चाहिए था, एबॉलिश नहीं होना चाहिए था, ख़त्म नहीं होना चाहिए था। One of them shot at Abraham Lincoln when he was watching a play in a theatre. उन्हीं में से कोई एक ऐसा था जिसने अब्राहम लिंकन को गोली मार दी और जिसकी वजह जब वो एक थिएटर में प्ले देख रहे थे। He died the next day on April 15 1865 और जिसकी वजह से उनको हॉस्पिटलाइज्ड किया गया और नेक्स्ट डे उनकी डेथ हो गई 15 अप्रैल 1865 को, जिसकी वजह से उनकी जब डेथ हुई तो पूरा जो देश था उनके लिए रो रहा था। तो आज हम यहीं तक करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए आगे की जो इसकी नेक्स्ट रहती हैं वो करते हैं। That's all for now, thank you.